नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मोरहाबादी मैदान में Cm Hemant ने फहराया तिरंगा। राजधानी Ranchi के मोरहाबादी मैदान में आयोजित मुख्य कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया, राज्यवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी। आकर्षक ढंग से सजे मोरहाबादी मैदान में परेड निरीक्षण के बाद मुख्यमंत्री ने ध्वजारोहण किया। स्वाधीनता दिवस के मौके पर अपने परिवार के साथ मोरहाबादी मैदान पहुंचे मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर उत्कृष्ट कार्य करने वाली पुलिस सेवा के पदाधिकारी और कर्मियों को सम्मानित भी किया। वहीं मौके पर राज्यवासियों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार के द्वारा एक नई योजना अबुआ आवास योजना की शुरुआत की जा रही है, जिस पर आगामी दो वर्ष में लगभग पंद्रह हजार करोड़ से ज़्यादा खर्च कर जरूरतमंद लोगों को आवास उपलब्ध कराया जाएगा। उन्होंने कहा है कि हमने सभी को तीन कमरे का आवास उपलब्ध कराने का वादा किया था, जिसके तहत यह योजना शुरू की जा रही है। कोल्हान के जंगलों में नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ में दो जवान शहीद। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ की मामला सामने आया है। इस मुठभेड़ में दो जवान शहीद हो गए। शहीदों में एक सब इंस्पेक्टर और एक हवलदार शामिल हैं। जानकारी के मुताबिक मुठभेड़ सोमवार की शाम पश्चिमी सिंहभूम के टोटो थाना क्षेत्र के तुम्बा हाका इलाके में हुई। यह इलाका कोल्हान जंगल क्षेत्र में आता है। इसमें सब इंस्पेक्टर अमित तिवारी और हवलदार गौतम कुमार शहीद हो गए। इनमें से शहीद अमित तिवारी दो हज़ार बारह बैच के हैं। दोनों Jharkhand की जगुआर फोर्स में शामिल थे। बता दें, Jharkhand में इस तरह की वारदात पहली बार नहीं हुई। इससे पहले इकतीस मई को नक्सलियों ने पुलिस टीम को उड़ाने की कोशिश की थी, लेकिन सुरक्षा बलों के जवानों ने कोल्हान जंगल में अभियान चलाकर ग्यारह I D बरामद कर उन्हें नष्ट कर दिया था। अबुआ आवास योजना की घोषणा, सभी को तीन कमरे का मिलेगा मकान। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अगले दो साल में जरूरतमंदों के लिए मकान बनाने के वास्ते पंद्रह हजार करोड़ रुपए की अबुआ आवास योजना की मंगलवार को घोषणा की है। Ranchi के मोरहाबादी मैदान में राष्ट्रीय ध्वज फहराते हुए सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार मजबूत राज्य के निर्माण का लगातार प्रयास कर रही है और वादों को पूरा करने की भी हर संभव कोशिश कर रही है। केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा है कि राज्य को सूखे से निपटने के लिए केंद्र से आवश्यक सहायता नहीं मिली। उन्होंने कहा, हमें केंद्र सरकार से उम्मीद के अनुरूप मदद नहीं मिली, लेकिन फिर भी राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सूखा राहत योजना और Jharkhand कृषि कर्ज माफी योजना के जरिए किसानों की हर संभव मदद करने की कोशिश की है। सरकार स्थिति पर करीबी नजर रख रही है। सोरेन ने कहा, मैंने राज्य में सभी को तीन कमरे का मकान देने का वादा किया था।
नवजात बेटे का चेहरा देखे बगैर शहीद हो गए अमित कुमार। स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर पश्चिमी सिंहभूम जिले के कोल्हान जंगल में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ में शहीद दो हज़ार बारह बैच के सब इंस्पेक्टर अमित कुमार तिवारी पलामू के रेहला थाना क्षेत्र के तोलरा के रहने वाले थे। अमित कुमार तिवारी काफ़ी मिलनसार प्रवृत्ति के थे और इलाके में उनकी एक मददगार छवि भी थी। यही कारण है कि उनके शहीद होने की खबर आने पर तोलरा गांव में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है। बता दें, अमित कुमार तिवारी को तीन दिन पहले ही पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई थी। वह अपने नवजात पुत्र का चेहरा देखे बगैर ही शहीद हो गए। उनके शहीद होने की खबर मिलने के बाद पलामू से परिजन चाईबासा के लिए रवाना हो गए हैं। अमित कुमार तिवारी के पिता देवेंद्र कुमार तिवारी पेशे से किसान हैं, जबकि चाचा निरंजन कुमार तिवारी भी पुलिस इंस्पेक्टर हैं। धनबाद के कतरास में तेज आवाज के साथ बना गोफ, तीन जख्मी, पांच घर क्षतिग्रस्त। धनबाद में कतरास के जोगता ग्यारह नंबर बस्ती में सोमवार की देर रात जोरदार आवाज के साथ गोफ बन गया। करीब दो सौ मीटर की परिधि में बीस फीट गोफ बना, जिसमें बजरंग बली मंदिर सहित एक ही परिवार के तीन लोग समा गए। स्थानीय लोगों ने दिलेरी और साहस का परिचय देते हुए रस्सी के सहारे तीनों को बाहर निकाला, जिसमें पिता श्याम भुइयां, पुत्र अरुण कुमार और तरुण शामिल हैं। लोग जान पर खेलकर उन्हें बचाने में कामयाब रहे। जख्मियों को आनन फानन में लोग निश्चितपुर नर्सिंग होम ले गए, जहां चिकित्सकों ने उनकी गंभीर स्थिति को देखते हुए S N M M C H Dhanbad refer कर दिया, जहां तीनों की स्थिति गंभीर बनी हुई है। Jharkhand के राज्यपाल ने dumka में किया ध्वजारोहण। सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Jharkhand के राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने dumka के पुलिस लाइन में झंडा फहराया, जिसके बाद उन्होंने राज्य को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कई बड़ी बातें कही। सबसे पहले उन्होंने Jharkhand के लोगों, खासकर संताल परगना के लोगों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक बधाई दी है। इसके साथ ही पुलिस बल को भी बधाई दी। इसके बाद उन्होंने Jharkhand के महान वीर जैसे बिरसा मुंडा, अमर शहीद सिद्धू कान्हू, बाबा तिलक मांझी, चांद भैरव सहित कई वीर सपूतों को नमन किया। राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने कहा है कि हमारा राज्य Jharkhand निरंतर प्रगति के पथ पर है। ऐसे में यही प्रयास है कि Jharkhand के सुदूर इलाके में रहने वाले अंतिम व्यक्ति तक विकास पहुंचे। Jharkhand ने कई क्षेत्रों में अपनी विशिष्ट पहचान बनाई है, चाहे वह कृषि, शिक्षा या स्वास्थ्य का क्षेत्र हो। Jharkhand की एकलौती जलसाहिया मानसी लाल किले पर हुई सम्मानित। लाल किले के प्राचीर से स्वतंत्रता दिवस पर तिरंगा लहराता हुआ तिरंगा देखना हर किसी का सपना होता है। बता दें, धनबाद के एक छोटे से गांव गोपीनाथ डीह गांव की मानसी ने अपने कर्म के बदौलत यह उपलब्धि हासिल की है।
एक आम दर्शक न बनकर विशिष्ट अतिथि के तौर पर स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम में शामिल हुई। धनबाद ही नहीं पूरे Jharkhand का नाम आज देश के रोशन किया। गोपीनाथ डीह गांव की मानसी बनर्जी पूरे Jharkhand की इकलौती जलसहिया हैं, जिन्हें हर घर नल पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका के लिए विशिष्ट अतिथि के तौर पर स्वतंत्रता दिवस समारोह में न केवल आमंत्रित किया गया बल्कि उन्हें सम्मान भी मिला। केंद्रीय जल मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत समेत अन्य मंत्रियों ने मानसी को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। मानसी के यहाँ तक की उपलब्धि की कहानी भी बहुत रोचक है। बहादुर पुलिस वालों को सीएम ने राष्ट्रपति पुलिस पदक से किया सम्मानित। राष्ट्रपति पुलिस पदक पाने वाले तेज तर्राज पुलिस पदाधिकारियों को सीएम हेमंत सोरेन ने सम्मानित किया। इस दौरान पुलिस कर्मियों ने कहा है कि ऐसे सम्मान प्राप्त करने के बाद उनका देश सेवा के प्रति समर्पण और लगाव और भी बढ़ गया है। बता दें, खूंटी के अपर पुलिस अधीक्षक रहे सीआरपीएफ के उप समादेष्टा अनुराग राज वर्तमान में कश्मीर में देश की सेवा में लगे हुए हैं। उनका मानना है कि नक्सली हिंसा राज्य स्तर की और आतंकी हिंसा राष्ट्रीय स्तर की बात है। ये बातें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर वीरता के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हाथों प्रदान करने के बाद कही है। Jharkhand के सात जिलों में ओबीसी आरक्षण पर उठा विवाद। Jharkhand के जिन सात जिलों में पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग को कोई भी आरक्षण नहीं है, वहां इस श्रेणी के अर्हता प्राप्त विद्यार्थियों और अभ्यर्थियों को नौकरी तथा पढ़ाई में ई डब्ल्यू एस यानी आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी के लिए निर्धारित आरक्षण का लाभ देने के कैबिनेट के निर्णय पर सवाल उठने लगे हैं। संवैधानिक रूप से इसे गलत निर्णय बताते हुए विधि विशेषज्ञ बी एन शर्मा का मानना है कि आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी के लिए आरक्षण का प्रावधान उच्च वर्ग के लोगों के लिए है। ऐसे में यदि सरकार को राज्य के साथ जिलों में आरक्षण से वंचित पिछड़ा वर्ग को आरक्षण का लाभ देने की मंशा है तो उसे अन्य जिलों की तरह पिछड़ा वर्ग आरक्षण श्रेणी में रखने का प्रावधान करना चाहिए, न कि ई डब्ल्यू एस श्रेणी में। पंद्रह अगस्त के बाद होगा सूखे का आकलन। Jharkhand के कई जिले में इस बार बारिश ठीक से नहीं हुई है, जिसके कारण वे सूखे के कगार पर हैं। चौदह अगस्त तक राज्य में सिर्फ सैंतीस प्रतिशत ही धान की रोपनी हुई है। पंद्रह अगस्त के बाद विभाग सुखाड़ से प्रभावित खेती बाड़ी का आकलन करेगा। बता दें, जुलाई के अंतिम सप्ताह और अगस्त में कुछ जिलों में हुई अच्छी मानसून वर्षा के बावजूद राज्य में इस वर्ष भी सामान्य से काफ़ी कम वर्षपात का असर खरीफ फसल की खेती पर पड़ा है। मौसम केंद्र Ranchi के ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार एक जून दो हज़ार तेईस से चौदह अगस्त दो हज़ार तेईस तक राज्य के चौबीस में से इक्कीस जिलों में अभी भी वर्षपात सामान्य से कम है। चतरा में जहां स्थिति बेहद ही विकट है, जहां सामान्य से बासठ प्रतिशत कम वर्षा हुई है, वहीं अन्य बीस जिलों में भी वर्षपात की स्थिति ठीक नहीं है। सिमडेगा, गोड्डा और साहिबगंज को छोड़ राज्य के बाकी सभी इक्कीस जिलों में कम वर्षपात का नकारात्मक असर खेती पर पड़ा है।
नक्सलियों के गढ़ रहे बुढ़ा पहाड़ में बत्तीस वर्षों बाद लहराया तिरंगा। Jharkhand और छत्तीसगढ़ की सीमा पर नक्सलियों का गढ़ रहे बुढ़ा पहाड़ में बत्तीस वर्षों के बाद आज़ादी का जश्न मनाया गया। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर सुरक्षा बल के जवानों ने ग्रामीणों के साथ मिलकर बुढ़ा पहाड़ में तिरंगा लहराया और प्रभात फेरी भी निकाली। इस दौरान आदिवासी बच्चों के चेहरे पर शांतिपूर्ण वातावरण में आज़ादी की सांस लेने का सुकून दिखा। बता दें कि Jharkhand और छत्तीसगढ़ की सीमा पर दुर्गम जंगलों से घिरे बुढ़ा पहाड़ में पिछले बत्तीस वर्षों से नक्सलियों का कब्जा था। यहाँ रात तो छोड़िए, दिन में भी पुलिस जाने से कतराती थी। यह उग्रवादियों का सुरक्षित पनाह हुआ करता था। हालांकि पिछले साल सितंबर में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल और Jharkhand पुलिस के ज्वाइंट ऑपरेशन में बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से मुक्त कराया गया है। खूंटी के लोधा जंगल से दो उग्रवादी गिरफ्तार। Jharkhand के खूंटी जिले में पुलिस को उग्रवादियों के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने People's Liberation Front of India के दो उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। मंगलवार को खूंटी के लोधमा जंगल में पुलिस ने पी एल एफ आई के दो उग्रवादियों को पकड़ा। बताया जाता है कि पुलिस की तरफ से दो राउंड फायरिंग भी की गई। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर खूंटी पुलिस के लिए यह बड़ी कामयाबी है। गौरतलब है कि देर शाम पश्चिमी सिंहभूम के तुम्बा हांका जंगल में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ में दो जवान शहीद हो गए थे। धन्यवाद।